दोस्तों बिहार विधान परिषद की तरफ से काफ़ी शानदार वैकेंसी निकल कर आई है। अगर आप लोग बिहार विधान परिषद में नौकरी करना चाहते हैं तो आप लोग के लिए एक सुनहरा मौका होने वाला है। तो आप लोग से सब कुछ यहाँ पर डिटेल में बात करने वाले हैं, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, एज लिमिट क्या होने वाली है, आप लोग की सैलरी क्या मिलेगी और आप लोग का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, सब कुछ आप लोग से डिटेल में बात करेंगे। वीडियो में कंप्लीट बने रहना। अगर दोस्तों आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से प्रेस करना, ताकि आप लोग को एवरीडे यहाँ पर जॉब अपडेट देखने को मिलती रहे। अब दोस्तों यहाँ पर देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि जो बिहार विधान परिषद में जॉब निकल कर आई, नौकरी निकल कर आई है, किस पोस्ट पर निकल कर आई है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो साफ साफ आप लोग को यहाँ पर जो ऑफिशियल नोटिस भी इसका निकाला गया है और आप लोग को यहाँ पर मैंने लिंक भी दे दी ऑफिशियल नोटिस का, आप लोग जाकर देख भी सकते हो। तो यहाँ पर रीओपन मतलब किया गया है, ठीक है। एक मरते और भी फॉर्म निकाला गया था, मतलब फिर से दोबारा इस महीने में निकाला गया है, सितंबर के महीने में निकला है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर का निकला है, यहाँ पर देखो डेटा एंट्री ऑपरेटर का निकला है और स्टेनोग्राफर का निकला है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पोस्ट नेम आप लोग का क्या होने वाला है। और यहाँ पर दोस्तों नीचे आप लोग को बात करते हैं, यहाँ पर आकर आप लोग यहाँ पर साफ साफ देख सकते हो जो आप लोग का इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर मिला गया, यानी कि आप लोग का जो इंपॉर्टेंट डेट है 18, यानी कि 18 सितंबर आप लोग का स्टार्टिंग डेट है और 27 सितंबर आप लोग का एंड, यानी कि आप लोग का क्लोज डेट है। तो आप लोग को यहाँ पर जल्दी जाकर फॉर्म फिलअप करना है। तो अभी आप लोग को लाइव यहाँ पर दिखाने वाले हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो आप लोग का एप्लीकेशन फ़ी क्या लगने वाला है। तो यहाँ पर देखो आप लोग अगर जनरल में हो, ओबीसी में हो तो आप लोग का यहाँ पर 600 एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है। अगर एससी एसटी में आप लोग मतलब आते हो तो आप लोग का 150 लगने वाला है और फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 लगने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं और आप लोग का ऑनलाइन मतलब ऑनलाइन आप लोग को पे करना पड़ेगा, ठीक है। ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे बात करते हैं कि आप लोग का एज लिमिट क्या मांगा गया, आप लोग का जॉब लोकेशन क्या होने वाला है। तो देखो यहाँ पर आप लोग का एज लिमिट बोला गया है। अगर दोस्तों यानी कि देखो पहले यहाँ पर आप लोग बताता हूँ 18 इयर्स अगर आप लोग मिनिमम हो तो आप लोग डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए मतलब अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, 18 इयर्स वाले। और अदर के लिए देखो यहाँ पर अदर पोस्ट के लिए 21 यानी कि 21 इयर्स यहाँ पर बोला गया है। और वहीं पर दोस्तों मैक्सिमम की बात करें 37 यानी कि 37 साल आप लोग अगर एज हो गया है तो आप लोग यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को मतलब एज रिएक्शन में मिलेगा, जैसे जो यहाँ पर रूल के हिसाब से मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पर जॉब लोकेशन आप लोग का बिहार रखा गया, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिहार है आप लोग का जॉब लोकेशन। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप लोग को यहाँ पर दिखाते हैं, देखो आप लोग का पोस्ट में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो assistant branch officer, data entry operator और स्टेनोग्राफर का। यहाँ पर देखो पोस्ट मतलब कितना निकला है, कितने पदों पर बहाली निकाली गई है। तो यहाँ पर असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर पर उन्नीस पोस्ट निकाली गई है और डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पांच निकाली गई है और स्टेनोग्राफर के लिए दो निकाली गई। यहाँ पर आप लोग साफ साफ देख सकते हो। यहाँ नीचे बात करते हैं दोस्तों, आप लोग का यहाँ पर बोला गया असिस्टेंट ब्रांच ऑफिसर जो होंगे तो कैंडिडेट हु है, यानी कि आप लोग का मतलब क्या यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, एकदम ध्यान से समझना। तो दोस्तों आप लोग अगर अगर किसी भी ब्रांच में मतलब किसी भी फील्ड से अगर डिग्री कंप्लीट कर रखा है, यहाँ पर देखो बैचलर डिग्री बोला गया। और दोस्तों आप लोग का मतलब यहाँ पर स्पीड यानी टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, तीस का स्पीड होना चाहिए, इसका आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है। वहीं पर दोस्तों डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए बोला गया अगर आप लोग ट्वेल्व पास हैं, इंटर आप लोगों ने कर रखा है, बारहवीं आप लोगों ने कंप्लीट कर रखा है, तो आप लोग यहाँ पर एप्लीकेबल आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर स्टेनोग्राफर के लिए भी बैचलर डिग्री होना चाहिए, ठीक है। आप लोग ये देख सकते हो, आप लोग को यहाँ पर साफ साफ लिख दिया गया। और दोस्तों आप लोग का स्पीड जो होना चाहिए हिंदी में और इंग्लिश में तीस होना चाहिए, यहाँ पर देखो तीस का आप लोग का स्पीड होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर नीचे आते हैं आप लोग का देखते हैं भाई सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया। तो यहाँ पर आप लोग साफ साफ देख सकते हो कि आप लोग का जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, रिटन एग्जाम आप लोग का होगा और इंटरव्यू होगा और डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोग का, ये तीन चरण आप लोग का होगा और आप लोग को डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर भी दिखाते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलकर। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पर निकल कर आया। आप लोग को मैं यहाँ पर लिंक भी दे दूंगा इसका, और ऑफिशियल वेबसाइट का मैंने आप लोग को यहाँ पर लिंक भी दे दिया अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ऑफिशियल पोर्टल का, आप लोग वहां पर भी जाकर देख सकते हो। यहाँ पर जो आप लोग का न्यू नोटिफिकेशन निकल कर आया है, तो मैंने आप लोग को सब कुछ यहाँ पर बता दिया है। यहाँ पर वही सब आप लोग को यहाँ पर दिखेगा, आप लोग देख सकते हो आप लोग का कब यहाँ पर डेट है, अंतिम डेट आप लोग का कब होने वाला है फॉर्म फिलअप करने का, सारा कुछ मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया। आप लोग का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है और यहाँ पर मतलब कितना पोस्ट निकाला गया है किस पदों के लिए। तो दोस्तों आप लोग को देर बिल्कुल भी नहीं करना, आप लोग को जाकर सीधा अप्लाई करना है। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। अगर दोस्तों आप लोग को वीडियो जरा भी पसंद आ गई हो, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से प्रेस करना, ताकि आगे भी आप लोग के लिए इसी तरह की वीडियो लेकर आता रहूँ।